हाय एवरीवन, मैं हूँ प्रियंका और आप सभी देख रहे हैं Masaledar mummy's kitchen. गाइस, आज की रेसिपी बनाने वाले हैं veg thali. वेज थाली की रेसिपी बहुत ही आसान है, बहुत ही कम समय में बनके तैयार होने वाला है और आप इस तरह से प्रिपेयर करेंगे तो आपकी थाली पूरी कंप्लीट हो जाएगी। आप इसे त्योहारों में भी बना सकते हैं या आपके घर में कोई गेस्ट आए तब भी, भी बना सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे छोले वाले मैंने चने लिए थे, इसको मैंने भिगा के दो तीन घंटे के लिए रख दिए। बहुत जल्दी से भीग जाते हैं चने। इन्हें मैंने कुकर में डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाला है एक डेढ़ गिलास, और साथ ही में डालेंगे नमक और इसकी लीड लगा के हम तीन से चार सीटी आने का इंतज़ार करते हैं। तब तक अपने मसाले वगैरह तैयार कर लेंगे फटाफट से बिना देरी के। तो यहाँ पे मैंने प्याज दो प्याज लिया था, उसे अच्छे से कट कर लिया, नहीं रफली चॉप किया है। थोड़ा सा लहसुन लिया है, लहसुन थोड़ा मतलब ज़्यादा ही लिया है यहाँ पे। दो लाल मिर्च लेंगे और साथ ही साथ कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे, जो भी मसाले आपके पास हो डाल दें, जैसे कि लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, काली मिर्च, जो सारी चीज़ें डाल के इनको हम अच्छे से एक पेस्ट तैयार करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा मैंने लिया है खसखस। खसखस डालने से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा छोले का। आप इसे बिना पानी के पीस लें और बहुत आसानी से पिस जाएगा। चलिए इसको साइड में रखते हैं, फटाफट से एक पैन लेते हैं। तो इसमें मैंने डाल दिया है ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल इस्तेमाल किया है, आप चाहें रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे तड़के में हम डालेंगे दो तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक चम्मच जीरा। इन सबको अच्छे से थोड़ा पकने देते हैं। इसके बाद हम डालेंगे इसमें दो सूखी लाल मिर्च। दो सूखी लाल मिर्च डालने से इसका तड़का बहुत ही अच्छा आएगा, फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाएगा। और साथ ही में डालेंगे हम हींग। और फटाफट से इसमें मैंने जो मसाले तैयार करके रखे थे उसे मैंने डाल दिया है। और मिक्स करेंगे और दो तीन मिनट लगेगा इसको पकाने में। फटाफट से इसको हम पका लेते हैं। और साथ ही साथ मैंने टमाटर की प्यूरी जो बना के रखी थी उसे भी डाल देंगे इसमें। अभी मसालों को पकाने में थोड़ा सा टाइम लगेगा और ढक के हम दो से तीन बार इसे हम पकाएंगे। कम से कम तीन से चार मिनट लग जाएगा पकाने में। तो जितना अच्छा मसाला पकेगा उतना अच्छा हमारा छोला बन के तैयार होगा। तो अभी मैंने मसाले को देख लिया है, मसाले पके नहीं थे, थोड़ा सा मैंने इसमें पानी डाला है मिक्सर का जार धो के। मिक्स करेंगे, मिक्स करके इसको फिर से ढक के थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। तो मसाले अच्छे से पक चुके हैं। कम से कम इसको पकाने में हमें चार से पाँच मिनट लगे थे। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें बेसिक मसाले डालेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच मैंने यहाँ पे डाला है भुना हुआ जीरा पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। बस एक मिनट के लिए फिर से ढक के पका लेते हैं मसाले को। अब मसाले हमारे जाके बहुत अच्छे तरीके से पक चुके हैं। आप देख सकते हैं इसमें मतलब कलर भी अच्छा आ चुका है, ऑयल भी सेपरेट हो चुका है।
छोले डाल देंगे इसमें। छोले हमारे बहुत ही अच्छे से पक चुके थे, बस तीन से चार सीटी में पक गए थे अच्छे से। अब डालेंगे लास्ट में छोले मसाले यहाँ पे। छोले मसाले अगर ना हो तो आप जो मसाले, गरम मसाले इस्तेमाल करते हैं वही डाल दें। मैंने साथ ही में थोड़ा सा डाला है आमचूर पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डाला है। अब इन्हें हम ढक के थोड़ी देर के लिए पका लेते हैं। तो दो से तीन मिनट इसे पकाया हुआ है। अभी आप देख सकते हैं छोले हमारे अच्छे से बन के तैयार हो चुके हैं। मसाले वगैरह सब कुछ इसमें पक चुके हैं ऑलमोस्ट। अब गैस की फ्लेम को बंद करेंगे, इसमें थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल के गार्निशिंग कर लेंगे। बस इसे हटाते हैं साइड में, अगली हम तैयारी कर लेते हैं अपनी। तो यहाँ पे कुछ उबले हुए आलू मैंने लिए थे, इसको अच्छे से भून लिया है। थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालेंगे, इसका हम बनाने वाले हैं शिमला मिर्च का भरवा। बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, इसे आप ज़रूर से बनाइएगा। तो थोड़ी सी कटी हुई प्याज डालेंगे, साथ ही मूंगफली भून के मैंने पीस लिया दरदरा, इसे मिला देंगे इसमें। थोड़ा सा डालेंगे अमचूर पाउडर। इन सबको डाल के मैंने मिक्स कर लिया है। नमक वगैरह मैंने पहले ही डाल दिया था। पूरा प्रोसेस मैंने नहीं दिखाया क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है। तो इस तरह से मैंने शिमला मिर्च को कट कर लिया है। आप चाहें तो पूरा साबुत शिमला मिर्च भी ले सकते हैं, पर इस तरह से करने से क्या होता है, पीसेस थोड़ा छोटे-छोटे हो जाते हैं और इससे क्या होगा कि सर्व करने में भी काफ़ी आसानी हो जाती है। तो चाहें तो आप साबुत ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस तरह से चाहे कट करके ले लें, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों ही बहुत आसान तरीके से फिल हो जाते हैं। शिमला मिर्च मैंने भर लिया है इस तरह से पूरा। अभी क्या करते हैं, एक पैन लेते हैं, उसमें डालेंगे ऑयल। ऑयल को गर्म होने देते हैं और साथ ही साथ डाल देते हैं इसमें आधा चम्मच राई। राई को तड़कने देंगे, इसी में डाल देंगे थोड़ी सी करी पत्ता। आप चाहे इसे प्लेन भी बना सकते हैं, इस तरह से तड़का भी लगा सकते हैं। तड़के से क्या होता है, इसमें फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाएगा हमारे शिमला मिर्च की भरवा में। तो एक एक करके सारे इसमें हम रख देते हैं और बहुत ही कम समय में पक भी जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो दो मिनट के बाद इसे हम इस तरह से फ्लिप कर देते हैं। बस मैंने सारे पलट लिए हैं इसी तरह से, इसे भी पकने देते हैं। अभी हम क्या करते हैं, एक से डेढ़ कप यहाँ पे चावल लेंगे। चावल को अच्छे से धो लेंगे, धो के भिगा के रखेंगे क्योंकि jeera rice बनाना है। तो पंद्रह मिनट तो इसको भिगा के रखना होगा। और अगर आप डायरेक्टली अगर इसे बनाएंगे तो थोड़ा अच्छा कम बनता है, सॉफ्ट नहीं बनते राइस। तो एक बार फिर से इसे हम पलट देते हैं। चावल भी हमारा भीग रहा तब तक। तो नीचे से कितना अच्छा इसमें कलर आ चुका है। इसी तरह से हम फिर से पलट देंगे ताकि दूसरी तरफ भी इसमें अच्छा सा एक कलर आ जाए और खाने में बहुत टेस्टी लगे। बस एक मिनट के बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। तब तक हम क्या करेंगे, अपना jeera rice बना लेते हैं। तो jeera rice बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल।
ऑयल को गर्म होने देंगे और साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे थोड़े से खड़े गरम मसाले, जैसे कि थोड़ी सी काली मिर्च, इलायची दो डाला है मैंने हरी वाली, और लौंग तीन चार डाल दिया है। साथ ही साथ एक चम्मच जीरा, एक तेज़पत्ता डालेंगे। चावल अच्छे से हमारे भीग चुके हैं, इन्हें भी डाल देते हैं। पानी डालेंगे। मैंने यहाँ पे डेढ़ कप चावल लिया था, तो यहाँ पे दो गिलास के समथिंग मैंने पानी ले लिया है। थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे इसमें। और अब क्या करेंगे, लीड लगा देंगे। बस एक विसिल इंतज़ार करेंगे, एक ही सीटी में चावल हमारा अच्छे से पक के तैयार हो जाएगा। अब हम अपनी अगली तैयारी करेंगे इसके बाद। तो यहाँ पे मैंने पालक लिया है, पालक के डंठल को अच्छे से निकाल दिया है तोड़ के, सिर्फ पत्तियाँ पत्तियों का इस्तेमाल मैंने किया है। और यहाँ पे हम बनाने वाले हैं palak paneer. Palak paneer बनाने के लिए सबसे पहले हम पानी को रखेंगे उबलने के लिए। जैसे कि मैंने भगोने में पानी रख दिया उबलने के लिए, उसमें हम डाल देंगे सारी पालक अपनी। थोड़ा सा ब्लांच करेंगे इसे, ज़्यादा नहीं करना है, बस थोड़ा सा करना है ताकि ये अच्छे से पक जाए, इसका कच्चापन निकल जाए थोड़ा सा। तो बस एक से दो मिनट लगेंगे इसको ब्लांच होने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ज़्यादा हम इसे पका देंगे ना तो बहुत ज़्यादा इसका जो कलर है डल हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। तो अभी हम फटाफट से क्या करेंगे, ढेर सारी आइस ले लिया था, पानी में डाल दिया है इसमें। हम इसको डालेंगे पालक को। इससे क्या होगा, काफ़ी अच्छे से ठंडा भी हो जाएगा और इसका कलर जो है बहुत ही अच्छे से बरकरार रहेगा। इस तरह से आप ज़रूर करिएगा जब भी palak paneer बनाएं, उससे पालक का कलर बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पे मैंने ढेर सारा लहसुन लिया है और साथ ही साथ हरी मिर्च लिया है, अदरक लिया है। और इन सबको हम क्या करेंगे ना, दरदरा सा पीस लेंगे। इसमें तड़ी जब इसका तड़का लगाएंगे ना, इसका तड़का बहुत ही अच्छा आएगा। और साथ ही साथ दो बड़े साइज़ का टमाटर मैंने लिया है, इसको अच्छे से कट कर लिया रफली और इसे भी हम पीस लेते हैं। तो टमाटर की प्यूरी भी बन के तैयार हो गई है, तड़का भी हमारा बन के तैयार हो गया है। अब देखते हैं पालक को। पालक भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसे क्या करेंगे, फटाफट से एक मिक्सी जार लेंगे, इसमें डालेंगे और पीस लेते हैं फटाफट से। तो पालक का पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। अब एक कढ़ाई लेते हैं, उसमें डालेंगे ऑयल। और जब भी आप palak paneer बनाएं तो आप सरसों के तेल में बनाएं, सरसों के तेल में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। और बाकी जो कुकिंग ऑयल आते हैं, एडिबल ऑयल आते हैं, उनमें अगर आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं, पर सरसों के तेल में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो ऑयल गर्म हो गया था तो इसमें डाले हैं दो तेज़पत्ता, काली मिर्च, तीन से चार इलायची सॉरी लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे इसमें और जीरा एक चम्मच के समथिंग डाल देंगे। अब जो मैंने यहाँ पे लहसुन, अदरक और मिर्च का तड़का बनाया था ना पेस्ट, उसे भी डाल के इसको बढ़िया से पका लेते हैं ताकि इसका कच्चापन निकल जाए लहसुन का।
अब डालेंगे कटी हुई प्याज। बारीक कटी हुई प्याज का इस्तेमाल हम यहाँ पे करेंगे। चाहे आप मिक्सी जार में डाल के थोड़ा सा दरदरा सा कूट लें इसे प्याज को। प्याज थोड़ा जल्दी पके उसके लिए हमें क्या करना होगा, थोड़ा सा डालेंगे इसमें नमक और एक से दो चुटकी डाल देंगे इसमें हम चीनी डालेंगे। इससे क्या होगा कि कलर भी अच्छा आएगा और अपने नमक से इस जल्दी से गल भी जाएगा। तो चीनी मैंने बस दो चुटकी डाला, ज़्यादा नहीं डाला है। तो देखते ही देखते हमारा प्याज फटाफट से अभी कलर चेंज हो गया इसका। अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, और डालेंगे लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च है, कलर के लिए है। रेगुलर मिर्च अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। तो इन सबको गैस की फ्लेम को लो करके भून लेंगे थोड़ा सा, और इसके साथ ही साथ इसमें हम डाल देंगे अब टमाटर की प्यूरी को ऐड करेंगे ताकि मसाले हमारे जले ना और मसाले भी अच्छे से पक जाएँ। इसे भी मिक्स कर लेंगे साथ ही साथ। इन मसालों को पकाने में हमको चार से पाँच मिनट लग जाएँगे और बीच बीच चलाते हुए इसे पका लेंगे। मसाले पक चुके थे, अभी इसके साथ साथ हम डालेंगे पालक का जो मैंने पनीर बना के रखा था, पेस्ट बना के रखा था, उसे भी डाल देंगे। और पालक भी थोड़ा पकाना है हमें, तो मसालों के साथ पालक भी पक जाएँगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे इसमें, इसकी कंसिस्टेंसी को बराबर करने के लिए, और कवर करके इसको हम पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे धीमी आंच पे। तो अभी क्या करेंगे, एक पैन लेते हैं, उसमें डालेंगे ऑयल और इसमें डालेंगे थोड़ा सा बटर। बटर को मेल्ट होने देंगे। थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे गैस की फ्लेम को लो करके और इसमें पनीर ऐड कर देंगे। पनीर को थोड़ा सा इसमें हम हल्का सा सौते करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे, इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए पनीर का, लेकिन इसमें फ्लेवर अंदर तक ताकि पहुंच जाए। तो इसीलिए मैं बटर और थोड़ा सा कसूरी मेथी डाला है, इससे अंदर तक फ्लेवर जाएगा और खाने में काफ़ी टेस्टी भी बनेगा हमारा palak paneer. तो इस तरह से इसे हम थोड़ा सा मिला लेते हैं, हर तरफ से पका लेंगे। मैंने पनीर का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं किया है, कलर कलर चेंज हो जाएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा देखने में। बस दो ही मिनट लगता है इसको पकाने, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसे हम पकने देते हैं, तब तक देखते ग्रेवी देख लेंगे। तो ग्रेवी हमारी अच्छे से बन के तैयार हो गई, मसाले वगैरह सब कुछ अच्छे से इसमें पक चुके हैं ऑलमोस्ट। अभी हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को थोड़ा लो करेंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अपनी पनीर, इसे मिक्स करेंगे, थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला।
नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और मिक्स कर देंगे। मिक्स करके थोड़ा सा कवर करेंगे एक मिनट के लिए। बाकी सारी चीज़ें हमारी पक चुकी हैं। तो palak paneer हमारी बन के तैयार हो चुकी है। अब इसे थोड़ा सा तड़का डालेंगे हम। तो सिंपल सा मैंने ऑयल लिया था, बटर लिया था, थोड़ा सा उसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल के तड़का तैयार कर लिया था। इसके ऊपर से डाल के थोड़ी सी धनिया पत्ती से गार्निशिंग करेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो palak paneer हमारी बन के तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा पनीर इसके ऊपर से ग्रेट कर देंगे। आप चाहें यहाँ पे फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं, जो अमूल की मलाई आती है उसे डबे डालें क्रीम, या घर से जो घर की दूध की मलाई होती है उसे भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी फ्रेश दही लिया है। अब इसको अच्छे से हम क्या करेंगे, व्हिप करेंगे और इसका रायता बनाएंगे। तो जिस तरह से हम इसे फेंट लेते हैं ना, फेंटने के बाद स्मूथ सा एक इसका मतलब कंसिस्टेंसी आ जाती है दही की। बहुत ही टेस्टी हमारा रायता बन के तैयार होता है। इसमें डालेंगे हम बूंदी, बूंदी का रायता बना रहे हैं, आप चाहें खीरे का भी बना सकते हैं या मिक्स फ्रूट का बना सकते हैं। दही में थोड़ा सा डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और काला नमक डाल के इन्हें मिक्स करेंगे। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है और लेकिन बिना इसके थाली भी हमारी अधूरी होती है। खाने में रायता होता है तो खाना बहुत ही अच्छा लगता है। तब हम पूड़ी तलेंगे। पूड़ी तलने के लिए यहाँ पे हम मीडियम साइज़ की लोइयाँ ले लेते हैं और इन्हें हम फटाफट से क्या करेंगे, छोटी-छोटी लोइयाँ निकाल के पूड़ी बेलेंगे। बस इसी तरह से हम पूड़ी को बेलेंगे और फ्राई कर लेते हैं। लगभग थाली बन के तैयार हुई हो चुकी है। तो मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी आप सभी को कैसी लगती है। और रेसिपी अगर आप सभी को अच्छी लगे तो मुझे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। वीडियो के नीचे लाइक का बटन होता है, एकदम टोटली फ्री होता है। जब आप एक लाइक करते हैं, मुझे कमेंट करते हैं अच्छा सा, तो मुझे भी काफ़ी खुशी मिलती है। ऐसा लगता है कि मेरी मेहनत थोड़ा बहुत तो काम कर रही है। इसलिए प्लीज़ लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। और इसी तरह से हम आपके लिए नई नई रेसिपी लाते रहेंगे। तो पूड़ी मैंने फ्राई कर लिया है इसी तरह से सारी। और फटाफट से क्या करेंगे, अपनी थाली भी सर्व कर लेते हैं, ज़्यादा टाइम आपका नहीं लेंगे। मैंने यहाँ पे छोला और palak paneer को सर्व कर लिया है, रायता को सर्व कर रहे हैं। और यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्च से स्प्रिंकल करेंगे, इससे इसका देखने में थोड़ा लुक अच्छा आ जाता है। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हरी चटनी बना के रखी थी, हरी चटनी के साथ इन प्याज के लच्छों को कोट कर दिया है, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और थाली में इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। जब भी रेस्टोरेंट वगैरह में जाती हैं तो ज़रूर से मिलता है। तो सारी थाली को हम इस तरह से प्रिपेयर कर लेते हैं। और जो मैंने इसमें shimla mirch का भरवा बनाया है वो काफ़ी टेस्टी बन के तैयार हो गए हैं। रायता भी और अच्छा जो अनियन मैंने कट करके रखा है, यानी सैलड चटनी का कॉम्बिनेशन बना के रखा है, काफ़ी टेस्टी बन के तैयार हुआ है।
मैं आप सभी से गुजारिश करूँगी, अगर आपके घर में कोई गेस्ट आता है, आप किस तरह की थाली प्रिपेयर करते हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आने वाले त्यौहार में आप किस तरह की थाली बनाना चाहेंगे और बनाना चाहते भी हैं, ज़रूर से मेरे साथ शेयर करिएगा, मुझे काफ़ी अच्छा लगेगा। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन को प्रेस करना, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय।